Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं जो आप सबके साथ दो रेमेडीज़ एक साथ शेयर कर रही हूँ, ये नहीं सिर्फ बालों में थिकनेस देगी, हल्का सा कलर डार्क करेगी, बल्कि फ्रिजी बालों को silky भी बनाएगी। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहले लेने हैं चावल। अब चावल हमारे बालों के लिए, हमारे चेहरे के लिए क्या काम करते हैं हम सब जानते हैं। कोरियन सबसे ज़्यादा चावलों का यूज़ करते हैं अपने बालों और चेहरे के लिए। बुढ़ापे तक उनके बाल काले, लंबे, घने, मजबूत रहते हैं। हम चावलों को वॉश करेंगे। अब चावलों को हमें पकाना है। अगर चावल ज़्यादा भी हो जाए तो हम इन्हें खा सकते हैं। हाँ, आप इसमें नमक नहीं डालेंगे। चावलों को मैंने पका लिया है, साइड में रख दिया है। अब आपको लेना है एक बर्तन में एक गिलास पानी, उसमें डालना है पहली चीज़ फेनुग्रीक सीड methidaana. उसके बाद डालना है एक से डेढ़ चम्मच methidaana, एक से डेढ़ चम्मच flaxseed. दोनों ही बालों में थिकनेस देने के साथ साथ बालों को silky, शाइनी, स्मूथ बनाते हैं। अब डालेंगे इसमें एक छोटी beetroot. beetroot को अच्छी तरह से वॉश करके ग्रेट कर लेंगे। beetroot भी बालों के कलर को डार्क करने के साथ साथ एक नेचुरल डाई है, उसके साथ बालों को silky बनाती है। अगर आपके पास फ्रेश beetroot नहीं है तो आप जो दो छोटे चम्मच beetroot पाउडर का ऐड करेंगे, पर अगर beetroot है तो पहले उसे यूज़ करें, ठीक है। अब ये चीज़ है जो देखिए मैं इसे बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। अगर आपके पास बिल्कुल भी नहीं है, आप इसे अरेंज ही नहीं कर सकते, तो आप इसे स्किप कर देंगे। ये hibscus के लीव्स है, आठ से दस लीव्स लेंगे, अच्छी तरह से वॉश करेंगे, ग्राइंड करेंगे और इसमें डालेंगे। ये नहीं सिर्फ बालों में थिकनेस देती है, बल्कि बालों को जो silky बनाती है, ड्राइनेस को ख़त्म करके फेंक देती है, कंडीशनिंग करती है बालों को। अब हम इसे रखेंगे गैस पर, गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें। जो भी वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। अब देखिए हमारी जेल कैसे बनती है, हम सब जानते ही हैं। उस तरह से आप जेल इसकी बना लें। बहुत थिक भी नहीं होनी चाहिए, बहुत पतली भी नहीं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। आपको जैसे कंफर्टेबल लगे आप छाने। मैंने इसे सूप की छन्नी से छाना है, क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा ठंडा करेंगे तो इसे छानना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। अच्छी तरह से प्रेस करके छानें और जो ऊपर से बच जाए उसे भी आप बिल्कुल फेंके नहीं, उसे आप यूज़ कर सकते हैं पैक बनाकर या फिर अपने शैम्पू में डालकर ग्राइंड करके, ठीक है। उसे मैंने साइड में रख दिया है। अब आपको ग्राइंडर जार में डालने हैं पके हुए चावल। चावलों को बिल्कुल नरम पकाना है।
ठीक है। और उसके बाद आप अपने बालों के लेंथ और वॉल्यूम के हिसाब से लेंगे, ठीक है। जितने लंबे आपके बाल हैं इसे पूरे बालों में लगाना है आपको। उसके बाद जो हमने जेल बनाई थी उसमें से जितने चावल ली है उसके हिसाब से आपको अंदाजे से ये जेल डालनी है। उसके बाद इनको हमें अच्छी तरह से बिल्कुल ग्राइंड करना है, एक स्मूथ सी पेस्ट बनानी है। इतना अच्छे से ग्राइंड करें कि एक बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन जाए। मैंने इन्हें बहुत ही अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ पेस्ट है। इतनी थिक भी नहीं है कि बिल्कुल ये हो जाए और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। अब मैंने जेल रख रही हूँ मैं साइड में। अब पहले जो हमने पैक बनाया था उसके बारे में हम बात करेंगे कि उसे यूज़ कैसे करना है, जिसे हमने ग्राइंड किया था। इसे लेंगे हम एक बाउल में। अब अगर आपके बाल चिपचिपे रहते हैं, ऑयली ऑयली रहते हैं, तो आप इसे ऐसे ही यूज़ करेंगे, कुछ भी डालने की और ज़रूरत नहीं है। इसे आपको लगभग शावर कैप पहननी है, एक घंटा रखना है अपने बालों में, उसके बाद माइल्ड शैम्पू से वॉश करना है। पर अगर आपको ऑयल लगाना पसंद है, आप ऑयल लगाना चाहते हैं, तो कोशिश करें कि इसमें ऑलिव ऑयल डालें, वो बालों को सिल्की बनाता है, बहुत ही विटामिन ई से भरपूर होता है। नहीं तो आपको जो ऑयल पसंद हो दो चम्मच डालें, या फिर एक चम्मच ऑयल पसंद नहीं है और बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो एक चम्मच आप इसमें शहद मतलब हनी भी डाल सकते हैं, वो भी बालों को सिल्की शाइनी स्मूथ बनाती है। मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है। उसके बाद इसे अच्छी तरह से लगा लें, शावर कैप पहने, लगभग 45 मिनट से एक घंटा रखें, उसके बाद माइल्ड शैम्पू से वॉश करें। अब इस जेल का क्या करेंगे, ये जेल आप 15 से 20 दिनों तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। कोशिश करें कि इसे आपने शैम्पू में डालकर यूज़ करें, ऐसी जेल बनाकर। इससे क्या होगा, बाल सिल्की भी होंगे और बालों का कलर भी हल्का सा डार्क होगा। ठीक है, thanks for watching the video. Please मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस।